Guys, welcome to my channel SSC KNOWLEDGE. Guys, आज मैं बात करूंगा ईडब्ल्यूएस के रिगार्डिंग, जो कि RRB NTPC के बारे में होगा। देखिए, एसएससी का जो एग्जामिनेशन था, एसएससी जूनियर इंजीनियर हो गया, एसएससी सीजीएल हो गया, एमटीएस हो गया, उसका ईडब्ल्यूएस का जो भी प्रॉब्लम था मैंने लगभग 90% सॉल्यूशन कर दिया है, क्योंकि उनके पास भी जो सर्टिफिकेट मांगा गया था, जो फाइनेंशियल ईयर के लिए मांगा गया था, वो सर्टिफिकेट वो लोग नहीं दे पाया। तो मैंने बताया था कि भाई कोई दिक्कत नहीं है, प्रोफेशनली आपको एक्सेप्ट किया जाएगा। और प्रोफेशनली सिलेक्शन जो है हर साल होता है एसएससी में, उनका ज्वाइनिंग वगैरह भी होता है, लेकिन ईडब्ल्यूएस का प्रूफ अभी किसी के पास नहीं होगा, क्योंकि भाई फर्स्ट टाइम ईडब्ल्यूएस का सिलेक्शन होने जा रहा है। फर्स्ट टाइम जो है, क्योंकि 2019 में इस, ए, जो रूल्स है ईडब्ल्यूएस का, जो भी एक्ट आया था 2019 में आया था, तो फर्स्ट टाइम उनका ज्वाइनिंग वगैरह होगा। तो एसएससी जेई के थ्रू जिसका ज्वाइ-, आपका ज्वाइनिंग तो अभी नहीं है, जिसका सिलेक्शन बीआरओ यानी कि बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन में हुआ है, बीआरओ में मेरा बात हो चुका है, उन्होंने बताया जो सर्टिफिकेट आपके पास होगा वही सर्टिफिकेट हम लोग ले लेंगे, मतलब उनको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि एक दो स्टूडेंट होता तो भाई मान लेते, लेकिन लगभग आपका 83 के आसपास स्टूडेंट है जो कि प्रोफेशनली सिलेक्ट हुआ है ईडब्ल्यूएस से, तो सबको वो लोग रिजेक्ट तो नहीं करेगा ना, एक ना एक सॉल्यूशन आपके लिए निकाल के आएगा। अब एनटीपीसी का मैटर जो है वो, वो अलग है, एसएससी का मैटर अलग है, एनटीपीसी का मैटर अलग है, इसीलिए ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ एनटीपीसी के बारे में होगा। तो पहले तो आप लोग नोटिफिकेशन में देख लीजिए, पहले नोटिस क्या आया था वो देख लीजिए। नोटिस के बाद फिर से एक नोटिस उन्होंने डाला था जो कि आपका ईडब्ल्यूएस के रिगार्डिंग था। देखिए यहाँ पर जो मेन पॉइंट है वो भी वही मैं हाईलाइट करूंगा। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है certificate should be for the financial year 2017-18 as the last date of registration of application 31 March 2019। देखिए आप लोगों के हिसाब से जो ईयर होता है जनवरी से स्टार्ट होता है और दिसंबर में ख़त्म होता है, लेकिन गवर्नमेंट का कैलेंडर अलग है। गवर्नमेंट जो है, गवर्नमेंट का रूल्स जो है उसके हिसाब से गवर्नमेंट का साल स्टार्ट होता है अप्रैल में और ख़त्म होता है मार्च में। तो देखिए गवर्नमेंट के रूल्स के हिसाब से 31 मार्च 2019 जो है लास्ट डेट ऑफ मतलब ईयर था, मतलब उस साल का उस फाइनल फाइनेंशियल ईयर का लास्ट डेट था। तो इसीलिए उन्होंने बोला 2017-18 का फाइनेंशियल ईयर होना चाहिए सर्टिफिकेट। अब क्यों होना चाहिए वो भी मैं दिखाऊंगा। अब नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर क्या कहा गया है देखिए कि सर्टिफिकेट जो अगर किसी ने अगर नहीं दे पाया, जो सर्टिफिकेट मांगा गया है अगर नहीं दे पाया तो उसको जो है ईडब्ल्यूएस से रिजेक्ट कर दिया जाएगा, मतलब ईडब्ल्यूएस का जो क्लेम है वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा। लेकिन उसके लिए और एक ऑप्शन है, उसको जनरल में कंसिडर किया जाएगा। लेकिन कब किया जाएगा, अगर आपने हर एक टर्म एंड कंडीशन, एक टर्म एंड कंडीशन हो, होता है कि आपका कट ऑफ जो है, अगर जनरल की कट ऑफ आपने क्वालिफाई किया हर एक स्टेप पे, tier one, tier two, tier three जो भी एग्जामिनेशन है, हर एक स्टेप में अगर आपने जनरल की कट ऑफ क्वालिफाई किया तभी आपको जनरल में कंसिडर किया जाएगा। तो अभी के लिए जो लोग एग्जामिनेशन दे रहे हैं, जो ईडब्ल्यूएस से है, मेरा हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट रहेगा भाई ईडब्ल्यूएस को भूल जाइए, उसका सॉल्यूशन मैं ज़रूर आपको बताऊंगा कि क्या सॉल्यूशन है, लेकिन अभी के लिए भूल जाइए और कोशिश कीजिए जनरल का मार्क्स लाने के लिए, ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स आप ला, लाने के लिए, ताकि जनरल से आप लोग क्वालिफाई कर जाए। अब मैं बाद में आपको दिखाऊं बताऊंगा कि क्या हुआ है, मैंने आपका कुछ आपका जो आरआरबी है, कुछ आरआरबी से मैंने बात भी किया है, क्या हुआ है मैं बताऊंगा ज़रूर। तो पहले तो यहाँ पर नोटिफिकेशन का बात खत्म हो गया। अब चलिए मैं सर्टिफिकेट की ओर चलता हूँ। सर्टिफिकेट में क्या लिखा हुआ है देख लीजिए। सर्टिफिकेट का फॉर्मेट जो है सेम होना चाहिए। यहाँ पर गवर्नमेंट ऑफ जो भी स्टेट से आप बिलोंग करते हैं उस स्टेट का नाम यहाँ पर होगा। सर्टिफिकेट नंबर, सर्टिफिकेट नंबर एक होता है, डेट जो डेट में इशू होगा। अब वैलिड फॉर द ईयर, देखिए वैलिड फॉर द ईयर जो होता है जिस साल में आप बनाएंगे ना उसी साल का होता है। जैसे यहाँ पर अगर सत्रह अठारह होगा, फाइनेंशियल ईयर सत्रह अठारह होगा, तो भाई यहाँ पर दो हज़ार अठारह उन्नीस होता है। क्योंकि देखिए आपका इनकम जो है, इनकम पिछले ईयर का इनकम के बेसिस पर ही डाटा बनेगा ना कि आप ईडब्ल्यूएस में थे या नहीं थे। वो पिछले ईयर का मतलब अगले साल का जो प्रीवियस ईयर का जो इनकम था आपका, उसी डाटा के आधार पे वो लोग सर्टिफिकेट बना के देंगे आपको। तो 2017-18 का जो फाइनेंशियल ईयर था उसका इनकम के आधार पे आपको ये सर्टिफिकेट मिलेगा, इसीलिए ऊपर में 2018-19 लिखा होना चाहिए और यहाँ पर 2017-18 लिखा होना चाहिए। अब देखिए उन्होंने जो बताया ना थर्टी फर्स्ट मार्च 2019 से पहले आपका सर्टिफिकेट बना होना चाहिए, यानी कि 2017-18 फाइनेंशियल ईयर होना चाहिए। अब क्यों होना चाहिए वो भी देख लीजिए भाई। फर्स्ट अप्रैल 2018 से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च 2019 ये जो साल था, इस इस साल को आपका 2018-19 फाइनेंशियल ईयर माना जाएगा, 2018-19 माना जाएगा। अब उनका कहने का मुताबिक जो है आपका सर्टिफिकेट जो है यहाँ पर 2018-19 होना चाहिए, लेकिन आपको 2017-18 का इनकम सर्टिफिकेट दिखा के ये सर्टिफिकेट बनाना पड़ेगा। अब मुझे एक बात बता दीजिए भाई, थर्टी फर्स्ट जनवरी को जहाँ तक मुझे याद है, थर्टी फर्स्ट जनवरी को मैं यानी कि जनवरी मंथ में ईडब्ल्यूएस का जो बिल है वो पार्लियामेंट में इंप्लीमेंट हुआ था और वहाँ पर पास होकर आपका प्रेसिडेंट ने साइन वगैरह कर दिया था, मतलब एक्ट हो गया था। अब एक्ट होने के बाद आपको पता है गवर्नमेंट का जो है एक दिन में तो काम नहीं होता है कि एक दिन में आपको तुरंत उन्होंने जो है सब स्टेट में लागू कर दिया, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आपका जैसे पार्लियामेंट में पास हुआ हर एक स्टेट के पास जाता है, ऑर्डर जाता है, उसके बाद एक एक करके स्टेट जो है इसको एक्सेप्ट करते हैं। अब जो बीजेपी का जो जहाँ पर सीएम है वहाँ पर तुरंत उन्होंने स्टार्ट कर दिया, जैसे बिहार हो गया आपका, आपका यूपी हो गया, उन्होंने तुरंत स्टार्ट कर दिया। लेकिन बाकी स्टेट का मैं दिखाऊंगा, उन्होंने बहुत लेट स्टार्ट किया। तो अब उन लोगों का क्या होगा? अब एनटीपीसी का नोटिफिकेशन ये भी आपका लगभग मार्च के आसपास आया था, 2019 मार्च के आसपास आया था। तो एक एक महीने के अंदर कैसे भाई सर्टिफिकेट बनाना पॉसिबल था? अब कुछ स्टूडेंट के पास है, मैं जानता हूँ कुछ स्टूडेंट के पास सर्टिफिकेट है, अब उन्होंने कैसे बनाया मुझे मालूम नहीं है। तो अब देखिए आपका सर्टिफिकेट जो है 2018-19 का यहाँ पर लिखा होने के लिए भाई जो जनवरी से लागू हुआ था और मार्च, ये दो महीने के अंदर आपको सर्टिफिकेट बनाना था। अब जहाँ तक मुझे पता है मिनिमम एक मंथ लग रहा है सर्टिफिकेट बनाने में, और आपका मैक्सिमम दो तीन महीने भी लग रहा है किसी किसी स्टेट में, क्योंकि सब कुछ वेरिफिकेशन होगा उसके बाद ही आपको सर्टिफिकेट बना के देगा ना। तो आप खुद बोलिए, अगर किसी ने अप्लाई भी किया था फरवरी में तब भी उनका मार्च के आसपास उनको सर्टिफिकेट मिल गया होगा। अब बहुत सारे स्टूडेंट को मैंने भेजा था, जब एसएससी जेई का जब प्रॉब्लम चल रहा था, मैंने काफ़ी स्टूडेंट को भेजा था कि भाई आप एसडी ऑफिस जाइए, वहाँ पे आप लोग आपका अगर पापा मम्मी अगर इनकम मतलब जॉब में है, गवर्नमेंट जॉब में है, तो इनकम टैक्स रिटर्न का जो आपका फाइल है या आपका सैलरी स्लिप है, वो सब दिखा के आप लोग जो है एक बार कोशिश कीजिए सर्टिफिकेट बनाने के लिए। भले आपका डेट ऑफ इशू आज का क्यों ना हो, जैसे आज का डेट क्या है, आज का डेट आपका है थर्टी फर्स्ट जनवरी 2021। तो मैंने बोला कि भाई आज की डेट की आपका सिग्नेचर होना कर दीजिए, लेकिन बस यहाँ पर जो है अठारह उन्नीस और यहाँ पर 2017-18 लिख दीजिए, क्योंकि मैं उस साल का आपका इनकम टैक्स रिटर्न का जो फाइल है वो दिखा रहा हूँ और आपका सैलरी स्लिप दिखा रहा हूँ। तो गैजेटेड ऑफिसर है भाई, वो तो आपकी बात नहीं मानेगा ना, क्योंकि उसका क्या आता जाता है कि आप एनटीपीसी में आपका सिलेक्शन होगा या नहीं होगा उसको कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, तो इसीलिए वो लोग नहीं मानेगा, साफ साफ बात है। और आप, आप थोड़ी ना वहाँ पर जाके बहस करेंगे कि ना सर, सर, नहीं सर आपको बनाना ही पड़ेगा, ऐसा तो बिल्कुल नहीं होता ना। तो जो रूल्स रेगुलेशन है उसी के हिसाब से चलना पड़ेगा। इसीलिए सर्टिफिकेट बनाना तो अभी के लिए 2017-18 का पॉसिबल नहीं है, 2017-18 का बनाना प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, मैं बार बार बोलना चाह रहा हूँ। अब क्या इसका सॉल्यूशन है वो भी मैं बताऊँगा। पहले तो आप लोग देख लीजिए, कुछ मैं डाटा दिखाता हूँ। देखिए उड़ीसा, आप यहाँ पर देख सकते हैं गवर्नमेंट ऑफ उड़ीसा का ये नोटिफिकेशन आया था, जो कि सब्जेक्ट देख लीजिए, issuance of income and asset certificate for economical weaker section यानी कि EWS for the direct recruitment in civil post and service and admission in educational institution under government of India. मतलब इसका जो इशू होने का स्टार्ट हुआ था वो कब हुआ था भाई, डेट देख लीजिए 25 जून 2019। 25 जून 2019 से उड़ीसा में जो है बनना स्टार्ट हुआ था। मतलब ये नोटिफिकेशन ऑफिशियल नोटिस आया था, जो नोटिस आपका हर एक एसडी ऑफिस, हर एक डीएम ऑफिस में जाता है, उसके बाद ही सर्टिफिकेट बनना स्टार्ट होता है।
तो आप लोग खुद बताइए, जैसे मैंने बोला कि फर्स्ट अप्रैल 2019 से लेके आपका थर्टी फर्स्ट मार्च 2020, ये जो साल है ना, ये 2019-20 का फाइनेंशियल ईयर है। अब ये तो जो डेट देख रहे हैं आप लोग 25 जून 2019, ये तो आपका फर्स्ट अप्रैल के बाद का है, फर्स्ट अप्रैल 2019 का बाद का है। तो अब इसका अगर किसी ने अगर उड़ीसा से है, अगर उड़ीसा से किसी ने अगर एनटीपीसी का फॉर्म फिलअप किया है, भाई मैं दावे के साथ बोल सकता हूँ उसके पास सर्टिफिकेट बिल्कुल नहीं होगा। अगर उनके पास सर्टिफिकेट है 2017-18 का, तब आप लोग सोच लेना कि हाँ उन्होंने या तो मतलब दूसरे तरीके से सर्टिफिकेट निकाला है जो प्रैक्टिकली नहीं है। हालांकि वो सब चल जाएगा क्योंकि वेरिफिकेशन में आपका अगर सर्टिफिकेट बना हुआ है, अगर एसडी ऑफिस में आपका रजिस्टर है तो भाई वेरिफिकेशन में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। लेकिन अगर किसी ने फर्जी बनाया है तब उसके लिए प्रॉब्लम होगा। तो सर्टिफिकेट प्रैक्टिकली भाई पॉसिबल नहीं है। प्रैक्टिकली आप लोग देख सकते हैं आपका फर्स्ट अप्रैल के बाद का है, यानी कि आपका 2018-19 जो है ऊपर नहीं लिखा होगा, वहाँ पर लिखा होगा। जैसे यहाँ पर लिखा होगा अगर उड़ीसा से किसी ने अप्लाई किया है, यहाँ पर लिखा होगा 2019-20 और यहाँ पर लिखा होगा 2018-19, क्योंकि एक साल बाद का मतलब नया साल स्टार्ट हो गया था थर्टी फर्स्ट अप्रैल के बाद, सॉरी फर्स्ट अप्रैल के बाद, और ये, ये जो सर्टिफिकेट है आपका 25 जून 2019 से बनना स्टार्ट हुआ था। अब चलिए वेस्ट बंगाल की बात कर लेते हैं। भाई वेस्ट बंगाल से जो है देखिए डेट देख सकते हैं भाई 9 जुलाई 2019, गवर्नमेंट ऑफ वेस्ट बंगाल। यहाँ पर भी सेम चीज़ है, ईडब्ल्यूएस के रिगार्डिंग है। तो आप खुद बोलिए, उन्होंने तो भाई जुलाई से स्टार्ट किया था। कोई अगर वेस्ट बंगाल से है उसके पास भी सर्टिफिकेट नहीं होगा 2017-18 का, मैं दावे के साथ बोल सकता हूँ। अगर किसी के पास है, मैं सेम चीज़ बोल रहा हूँ, उन्होंने दूसरा तरीका अपनाया था, उसके हिसाब से उन्होंने बना लिया है। अब मैंने क्या हुआ वो मैं बताना चाहूँगा। आपको पता होगा कि जो एनटीपीसी का एग्जामिनेशन देने जा रहा है उनको पता होगा कोलकाता का एक जोन है, आरआरसी कोलकाता करके एक जोन है, जहाँ पे आपने शायद फॉर्म फिलअप वगैरह किया होंगे। तो मैंने वहाँ पर एक स्टूडेंट को भेजा था, तो उस स्टूडेंट ने उनसे बात किया। मैंने उसको इसलिए बोला था क्योंकि देखिए भाई डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन तो आपका आरआरसी में ही होगा, मतलब जो जिस जोन से आप आपने फॉर्म फिलअप किया है, जिस जोन में आपका सिलेक्शन होगा उसी जोन का जो ऑफिस है उसी जोन में आपका डीबी होगा। तो मैंने इसलिए भेजा था कि वही लोग आपको सॉल्यूशन दे सकते हैं, क्योंकि एसएससी का मामला अलग है। देखिए एसएससी एक वेंडर या टेंडर की जैसे काम करता है, एसएससी उसका काम है एग्जामिनेशन लेके आपको डिपार्टमेंट के ऊपर छोड़ देना। लेकिन आरआरबी में ऐसा बिल्कुल नहीं है, ये पूरा बॉडी जो है, पूरा चीज़ जो है रेलवे के ऊपर ही है। जो डिसीजन होगा रेलवे ही लेगा, यहाँ पर दूसरे कोई डिपार्टमेंट आपको हेल्प नहीं करेगा। इसीलिए यहाँ पर प्रोफेशनली सिलेक्ट होने का कोई चांसेस नहीं है। या तो आपको क्लियरली वो लोग एक्सेप्ट करेंगे, नहीं तो डायरेक्ट रिजेक्ट कर देंगे। अब इसलिए मैंने भेजा था कि भाई आप लोग जो है एक बार जाइए वहाँ पर बात कर लीजिए। तो उन, उन्होंने जब सीनियर ऑफिसर से बात किया उस स्टूडेंट ने, तो उन्होंने साफ साफ बोल दिया, देखिए अभी हमारे पास जो नोटिस है, जो नोटिफिकेशन है, उसके हिसाब से भाई आपको तो सत्रह अठारह का ही देना पड़ेगा। लेकिन मैंने उस स्टूडेंट को बोला था कि भाई इस पेज को भी आप लेके जाना, आप बोलना कि भाई मैं गवर्नमेंट ऑफ वेस्ट बंगाल से बिलोंग करता हूँ और मेरा सर्टिफिकेट भाई 19 जुलाई 2019 से बनना स्टार्ट हुआ था, सॉरी 9 जुलाई 2019 से बनना स्टार्ट हुआ था, तो मैं कहाँ से लाऊं 2017-18 का, आप उसे ये दिखा देना। तब उन्होंने भी हाँ सिखा, जो उन्होंने भी, उन्होंने जो है एग्री कर लिया, उन्होंने भी एक्सेप्ट कर लिया कि हाँ आप जो बोल रहे हैं बिल्कुल सही बोल रहे हो, सर्टिफिकेट 2017-18 का आपका इस, इस मतलब वेस्ट बंगाल में बनना पॉसिबल नहीं है, लेकिन जो रूल्स है उसको हमें फॉलो करना पड़ेगा। अगर मान लीजिए, उन्होंने ये भी बताया कि अगर मान लीजिए कि नंबर ऑफ स्टूडेंट ज़्यादा होगा, बहुत सारे स्टूडेंट का प्रॉब्लम सेम होगा, तब हम लोग जो है इस बात को ऊपर तक पहुंच जाएंगे और वो लोग जो डिसीजन देंगे उसके अकॉर्डिंग हम लोग काम करेंगे। अब मैं बात करूंगा, देखिए मैंने तो दो स्टेट का दिखाया, आप लोग बाकी स्टेट का भी देख सकते हैं, एक बार आप लोग देख लेना कि भाई कितना स्टूडेंट का जो है, आप लोग भी एक बार जरूर देख लेना कि कितना स्टूडेंट, कितना स्टेट में जो है आपका बाद में स्टार्ट हुआ था, मतलब फर्स्ट अप्रैल 2019 से बाद में स्टार्ट हुआ था, आप लोग एक बार जरूर देख लेना। अब देखिए नंबर ऑफ वैकेंसी कितना है, देखिए 3503, मतलब लगभग साढ़े तीन हज़ार के आसपास वैकेंसी सिर्फ और सिर्फ ईडब्ल्यूएस में है। ईडब्ल्यूएस का वैकेंसी की बात कर रहा हूँ, तो आप खुद बोलिए इतना स्टूडेंट को तो रिजेक्ट वो लोग नहीं करेगा, ये साफ बात मैं बोलना चाहूँगा। और देखिए आपके पास दूसरा ऑप्शन है, एसएससी में ओबीसी एससी एसटी वालों के साथ भी प्रॉब्लम होता था पहले कि अगर डेट से पहले उनका सर्टिफिकेट नहीं होता था तो उनको रिजेक्ट कर दिया जाता था, नहीं तो प्रोफेशनली एक्सेप्ट करके आगे के लिए भेज दिया जाता था। लेकिन उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में केस किया, सुप्रीम कोर्ट में केस करके उन्होंने जो है पूरा चीज़ को बदल दिया भी। तो यहाँ पर भी सेम चीज़ होगा, आपके लिए बहुत ऑप्शन खुला हुआ है, टेंशन लेने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। देखिए आप लोग जो है जिस स्टेट से बिलोंग्स करते हैं उसका नोटिस निकालिए, कब स्टार्ट हुआ था, बनना स्टार्ट हुआ था, वो नोटिस आपके पास होना चाहिए। जब भी डीवी में अगर आपको कुछ प्रॉब्लम होता है तो उसको ये शो करना, आप बोलना कि भाई आप लोग बोलिए कैसे होगा, अगर माने तो ठीक है, अगर नहीं मानेगा आपके लिए कोर्ट का दरवाज़ा खुला हुआ है, कोर्ट केस करना पड़ेगा, यही आपके पास ऑप्शन होगा। लेकिन मुझे नहीं लग रहा है कि इसका कोर्ट तक जाना पड़ेगा, क्योंकि इसका सॉल्यूशन जरूर आ जाएगा, क्योंकि उनको भी मानना पड़ेगा। जैसे एसएससी ने भी बहस किया था, लेकिन बाद में उनको मानना पड़ा था कि हाँ पॉसिबल नहीं है बच्चों को, इसलिए उन्होंने एक्सेप्ट करना स्टार्ट कर दिया था, नहीं तो पहले वो लोग भी रिजेक्ट कर रहे थे। तो आपके लिए भी ऑप्शन आएगा, ज़रूर आएगा, ऊपर तक बात जब भी पहुंचेगा तब आपके लिए ऑप्शन आएगा, क्योंकि नंबर ऑफ स्टूडेंट बहुत ज़्यादा होगा, बहुत कम आपका स्टेट है जिन्होंने आपका सत्रह अठारह का बनाना स्टार्ट किया था। मेरे पास जो डाटा आया है सिर्फ और सिर्फ बिहार और यूपी से डाटा आया है, उनके पास सर्टिफिकेट है 2017-18 का, बाकी किसी भी स्टेट के पास अभी तक नहीं आया है जो जिन्होंने सत्रह अठारह का बनाना बनाया था।
तो टेंशन लेने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। आप लोग एग्जाम जो है यही सोच के दीजिए कि भाई मुझे जनरल से क्वालिफाई करना है। अगर मान लीजिए आपका कट ऑफ जो है ईडब्ल्यूएस से क्वालिफाई होता है तब भी आपको जॉब मिलेगा। आप लोग टेंशन मत लीजिए क्योंकि आपके पास बहुत सारा ऑप्शन खुला हुआ है। एक तो जैसे मैंने बोला कि ऊपर तक जब बात पहुंचेगा तब हो जाएगा, अगर फिर भी नहीं होता है तब भाई आपके लिए कोर्ट का दरवाज़ा खुला है, कोर्ट केस करेंगे तब भाई आप लोग ही जीतेंगे। क्योंकि आपका गवर्नमेंट अगर स्टेट में बनना स्टार्ट नहीं हुआ था तो भाई कैसे पॉसिबल है कि भाई आप जो है सत्रह सत्रह अठारह का दे, दे देंगे, तो ये प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। यूपीएससी जो सबसे बड़ा एग्जामिनेशन होता है उसने भी मान लिया था कि हाँ ईडब्ल्यूएस का जो है आपका सत्रह अठारह का बनना पॉसिबल नहीं है, इसीलिए इस साल में जिसका भी सिलेक्शन हुआ है यूपीएससी के थ्रू उनके लिए जो है उन्होंने ईडब्ल्यूएस का रूल्स हटा दिया, मतलब कुछ आपका क्रूशियल डेट वगैरह उन्होंने मेंशन नहीं किया था, बोला था जो सर्टिफिकेट है वही दे दो इस साल के लिए वही चल जाएगा, लेकिन अगले साल के लिए जो डेट रहेगा उसी के अकॉर्डिंग चलना पड़ेगा। जैसे एसएससी का बात कर रहा हूँ, अगर अभी भी जो फॉर्म आ रहा है अगर किसी ने गलती कर दिया कि भाई जो टाइम पे अगर सर्टिफिकेट नहीं बनाएगा तो उसका ही गलती है, क्योंकि इसका वैलिड एक साल ही होता है, तो आपको एक साल के अंदर ही सर्टिफिकेट बनाना पड़ेगा रूल्स के अकॉर्डिंग। तो एनटीपीसी के लिए टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आपका सॉल्यूशन जरूर आएगा। और जो भी अपडेट होगा मैं तो आप लोग को जरूर दूंगा, लेकिन देखिए आरटीआई वगैरह करके कुछ फ़ायदा नहीं है, क्योंकि मैंने ऑफिशियली बात किया, जो आरआरसी है जहां पर आपका डीवी होगा वहां पर मैंने ऑफिशियली बात किया और जो आपका अपडेट आया है वही मैं बता रहा हूँ कि आपको अभी तक उनके पास जो नोटिफिकेशन है उसी के अकॉर्डिंग वो लोग चलेंगे। लेकिन अगर मान लीजिए नंबर ऑफ स्टूडेंट ज़्यादा होगा, बहुत सारे स्टूडेंट के साथ सेम प्रॉब्लम हुआ होगा, तब वो लोग ऊपर तक बात पहुंचाएंगे और कुछ ना कुछ रिजल्ट इसके लिए वो लोग जरूर लाएंगे। उनका कहने का मतलब यही है। अब जैसे मैंने बोला कि हर एक स्टेट में बनना स्टार्ट नहीं हुआ था, तो भाई कैसे पॉसिबल है। लगभग आपका टेन या ट्वेंटी परसेंट स्टूडेंट के पास सत्रह अठारह का सर्टिफिकेट है, लगभग एट्टी परसेंट स्टूडेंट के पास बिल्कुल नहीं है। तो भाई नंबर ऑफ स्टूडेंट के पास ज़्यादा जो है ना उसके पास सर्टिफिकेट बिल्कुल नहीं है, तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो होगा एक दो स्टूडेंट होता तो भाई मैं मान लेता कि आपको रिजेक्ट कर देगा, लेकिन इतना स्टूडेंट है कभी भी रिजेक्ट नहीं कर पाएगा। तो चलिए यही अपडेट देना था। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा है। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि एसएससी रिलेटेड कोई भी अपडेट हो आपको सबसे पहले मिलता रहे।